दोस्तों यहाँ पर फिर एक जबरदस्त और ढासू फाड़ू रोम निकल के आ चुकी है हमारे Asus Zenfone Max Pro M1 के लिए। जी दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं AOSP extended version 9.0 के बारे में, जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ मेरे Asus Zenfone Max Pro M1 में। रोम जो है Android 12 के साथ आता है, काफ़ी अच्छा स्मूथ एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप वगैरह सब कुछ बढ़िया है। सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर मुझे ये लगी कि यहाँ पर आपको काफ़ी सारे बेसिक फीचर्स देखने को मिलेंगी। तो आज हम इस रोम का टोटल रिव्यू करेंगे विद इंस्टॉलेशन प्रोसेस। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलेंगी। कोई प्रॉब्लम वगैरह डिस्कस करनी हो तो इंस्टा पे एक मैसेज कर दो, बंदा हाजिर हो जाएगा आपकी हेल्प में। तो चलिए लेट्स बिगिन. तो सबसे पहले बात करें अगर रोम के बारे में, तो रोम की स्मूथनेस ना काफ़ी ज़्यादा कमाल देखने को मिलती है। चलते अबाउट सेक्शन में, तो यहाँ पर रोम जो है ना Android 12 पे रन कर रहा है। लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है अक्टूबर का। यहाँ पर आपको वेलोसिटी का कर्नल देखने को मिलेगा। बात करें यहाँ पर रैम मैनेजमेंट की ना, तो वो चीज़ मुझे थोड़ी सी डाउन लगी, क्योंकि यहाँ पर जो रैम मैनेजमेंट है ना वो उतनी ज़्यादा बेटर नहीं लगी मुझे, थोड़ी कम रैम मैनेजमेंट लगी, जिसकी वजह से मैं अगर ज़्यादा ऐप्स ओपन करता हूँ ना तो थोड़ा दिक्कत हो रहा है, मतलब बहुत डिले फील होता है, ठीक है। तो ये एक इशू मेरे को लगा, बट ओवरऑल रोम की स्मूथनेस काफ़ी ज़्यादा बेटर है, नो लैग नो ग्लिच वगैरह देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। बात करें अगर गीक बेंच 5 स्कोर की, तो वो मैं आपको चेक करवाता हूँ। तो यहाँ पर आपको सिंगल कोर 250 और मल्टी कोर 1064 देखने को मिलेगा। बात करें यहाँ पर सीपीयू थ्रोटलिंग की ना, तो वो यहाँ पर आपको 79% ऑफ इट्स मैक्स परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर ये जो विजिट देख रहे हो ना, इसको आप कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप के क्लॉक्स देखने को मिलेगी। हालांकि इसको आपको प्ले स्टोर से अपडेट करना होगा जो क्लॉक ऐप है उसको। देन यहाँ पे आपको विजिट्स की बात करें तो यहाँ पे क्लॉक्स बहुत सारे देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से आपको जो क्लॉक पसंद है, जैसा क्लॉक पसंद है वो सेट कर सकते हो। मैं काफ़ी ज़्यादा फ़ैन हूँ यार, ये मतलब काफ़ी सही लगता है यार मुझे। और यहाँ पर आप यहाँ पर जो एंड्रॉयड ईस्टर एग जो पेंट चिप्स है उसको भी लगा सकते हो। देन बात करते हैं यहाँ पर कुछ फीचर्स के बारे में। तो सबसे पहले नेटवर्क सेक्शन में चलते हैं। तो यहाँ पर ना प्रीफर नेटवर्क जो होता है वो स्पेशली आप 4G as a default रख सकते हो। यहाँ पे शिफ्टिंग का दिक्कत नहीं देगा, 2G 3G में शिफ्ट नहीं करेगा, ये बात बहुत अच्छी लगी मुझे। डिफॉल्ट लॉन्चर पिक्सल लॉन्चर देखने को मिलता है। एक्सटेंशन में एक्सटेंशन में जाएंगे तो यहाँ पर बहुत सारे फीचर्स हैं। तो स्टेटस बार में जाएंगे ना तो यहाँ पर आप जो आइकन्स होती है उनको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें देखने को मिलेगी। क्लॉक्स एंड डेट की बात करें तो यहाँ पे क्लॉक जो ए एम पी एम वगैरह स्मॉल में लार्ज में वगैरह रख सकते हो। देन बात करें ट्रैफिक नेटवर्क, मतलब यहाँ पे नेटवर्क स्पीड वगैरह दिखा सकते हैं। देन मिस्क एक्सटेंशंस की बात करें तो यहाँ पे जो AEX लोगो है, फोर जी आइकन वगैरह रख सकते हैं एल टी के बजाय। देन वोल्टी को आप ऑफ कर सकते हो। ये सभी फीचर्स बेसिक वाले देखने को मिलती हैं। देन बात करें यहाँ पर क्विक सेटिंग्स की तो यहाँ पे वाइब्रेट ऑन टच, मतलब जो क्यू एस पैनल पे जो भी आप टाइल इनेबल करते हो तो टच का रिस्पॉन्स देखने को मिलता है। नोटिफिकेशन की बात करें, vibrate on connect, vibrate on disconnect, जो कॉल से रिलेटेड यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगी, ठीक है। उसके बाद लॉक स्क्रीन यूआई की बात करें तो फिंगरप्रिंट जो वाइब्रेशन होता है, एरर वाइब्रेशन वगैरह देखने को मिल जाएगा। म्यूजिक विजुअलाइजर वगैरह है। और बात करें कुछ फाइनल फीचर्स की तो जनरल ट्विक्स में यहाँ पे स्क्रीनशॉट, जो थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट है वो देखने को मिलेगा। हालांकि यहाँ पर आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट ले सकते हो कीज को दबाकर। बटन्स की बात करें तो यहाँ पे जो क्विक टॉर्च है वो परफेक्टली वर्क कर रहा है विदाउट एनी इशू, जैसे कि आप देख ही पा रहे हो सब कुछ बढ़िया टकाटक वर्क कर रहा है विदाउट एनी इशू। उसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम कीज से आप वेक कर सकते हो अपने डिवाइस को। बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, नोटिफिकेशन में यहाँ पे बबल्स को यूज़ में ले सकते हो। याद रहे व्हाट्सअप बबल्स को सपोर्ट नहीं करता है। बैटरी की बात करें तो बैटरी बैकअप थोड़ी सी मतलब स्क्रीन ऑफ कंडीशन में भी थोड़ी ड्रेन हो रही है, तो ये एक मैंने बात नोटिस की है इसमें। और यहाँ पे बैटरी परसेंट वगैरह आप यहाँ से इनेबल कर सकते हो। देन बात करें साउंड की तो ठीक है, साउंड में कोई इशू नहीं है उतना। देन बात करें यहाँ पर डिस्प्ले वाले ऑप्शन की तो यहाँ पे ऑटो ब्राइटनेस वगैरह अच्छे से वर्क कर रहा है। लॉक स्क्रीन की बात करें तो यहाँ पे ऑलवेज शो टाइम इन्फॉर्मेशन जो होता है वो भी अच्छे से वर्क कर रहा है, जैसे कि आप देख ही पा रहे हो। देन बात करें नेक्स्ट फीचर्स के बारे में तो यहाँ पर डार्क थीम परफेक्टली वर्क कर रहा है विदाउट एनी इशू, ठीक है। फॉन्ट साइज, डिस्प्ले साइज वगैरह यहाँ से हम सेट कर सकते हैं। नाइट लाइट बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो टैप टू वेक और टैप टू स्लीप है, ये वाला फीचर मैं आपको चेक करवाना चाहता हूँ। एक्चुअली यहाँ पर मुझे दिक्कत आ, मतलब इशू फेस करना पड़ा, जैसे कि आप देख पा रहे हो डबल टैप टू वेक जो होता है वो यहाँ पे आपको मतलब वर्किंग में देखने को नहीं मिलेगा, वो कोई ऑप्शन आपको मतलब देखने को नहीं मिला है यहाँ पे, जैसे कि आप देख ही पा रहे हो। But double tap to sleep work करता है अच्छे से, ठीक है। देन टैप टू वेक तो ठीक से वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है, मेरे केस में तो नहीं कर रहा है, ठीक है। वॉलपेपर्स एंड स्टाइल की बात करें तो यहाँ पे वॉलपेपर बेस्ड जो भी कलर्स सेट होती है वो काफ़ी ज़्यादा बेटर है। यहाँ पे वॉलपेपर्स कुछ कुछ दिए गए हैं तो ये आपको कुछ नया देखने को मिलेगा यहाँ पर। देन यहाँ पर बेसिक कलर्स भी देखने को मिलेंगी, ठीक है। और यहाँ पे मटेरियल यूआई काफ़ी अच्छे से वर्क करता है, ठीक है। बात करें कुछ और ऑप्शंस की तो यहाँ पे आपको ना जो डार्क थीम है वो तो वर्क कर ही रहा है, थीम्ड आइकन्स जो है वो भी अच्छे से वर्क कर रहा है। जैसे कि अभी मैं इसको इनेबल करता हूँ, आप देख ही पा रहे हो तो थीम्ड आइकन्स बहुत अच्छे से वर्क करिए, ग्रिड्स वगैरह सेट कर सकते हैं यहाँ से। देन बात करें कुछ और ऑप्शंस की, सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट आपको देखने को मिल जाएगा, fingerprint unlock, but face unlock का अभी तक कोई अता पता नहीं है, आएगा आगे जाके, वेट करना है हमें सिर्फ। जेस्चर्स की बात करें तो यहाँ पे जेस्चर्स यूज़ में ले सकते हो या फिर जो बटन्स होती है कीज़, नेविक कीज़ वगैरह ले सकते हो यूज़ में, बाकी सब ठीक है। लॉन्ग स्क्रीनशॉट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, जैसे कि मैंने रॉन्ग स्क्रीनशॉट ले लिया। और थोड़ी डिफरेंट बात बताऊँ, यहाँ पर आपको डिलीट वाला ऑप्शन भी देखने को मिलता है, मतलब जैसे स्क्रीनशॉट लेते हो ना एज इट इज़ वहाँ पे डिलीट का भी ऑप्शन आता है, तो ये अच्छा लगा मुझे। देन यहाँ पर आपको सेफ्टी नेट ना डिफॉल्ट पास देखने को मिलेगा, रूट वगैरह करते हो तो मैजिस को हाइड कर देना, सेफ्टी नेट पास, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा इंटरनेट है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्लो चल रहा है, तो थोड़ा वेट करते हैं, देन आपको दिखाता हूँ। तो जैसे कि आप देख ही पा रहे हो सेफ्टी नेट पास है without any issue, Google feed अच्छे से वर्क कर रहा है। देन आपका जो है गूगल ओके गूगल होता है वो भी परफेक्टली वर्क कर रहा है विदाउट एनी इशू, तो जैसे कि आप देख ही पा रहे हो। देन बात करें यहाँ पर जी कैम की, तो देखो यार अब जी कैम में यहाँ पे इशू ये हो रहा है कि काफ़ी डिले मेरे को फील हो रहा है। यहाँ पे जो भी मोड्स में शिफ्ट करता हूँ ना तो वो काफ़ी टाइम ले लेते हैं यार, जैसे कि आप देख ही पा रहे हो, मतलब शिफ्टिंग बहुत स्लो वर्क कर रहा है, डिले बहुत ज़्यादा डिले हो रहा है। तो ये एक इशू मैंने फेस किया जी कैम में। हालांकि ठीक है, वैसे वर्क तो कर रहा है जी कैम, बट बहुत ज़्यादा स्लो वर्क कर रहा है, ठीक है। देन उसके बाद हम चले जाते हैं बैक, ठीक है। वैसे वर्क नहीं कर रहा है ऐसा नहीं है, वर्क तो कर रहा है बट डिले बहुत खा रहा है। देन बात करें यहाँ पर सी लिनक्स स्टेटस की, तो इन्फोर्सिंग यहाँ पे आप देख ही पा रहे हो, सी लिनक्स इन्फोर्सिंग देखने को मिला है यहाँ पर। देन यहाँ पर बात करें कुछ और इंटरेस्टिंग बात की, तो यहाँ पे जो ऐप ओपनिंग वगैरह है वो ठीक है, बट यहाँ पे मुझे ना थोड़ा डिले फेस हो रहा है, क्योंकि रैम मैनेजमेंट थोड़ी अच्छी होती तो काफ़ी अच्छा होता, ठीक है। लेकिन ये देख रहे हो ना, यहाँ पे कोई ग्लिच लैग फेस करने को नहीं मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मेरे को यहाँ पे फेस हुआ। हालांकि ऐप ओपनिंग में थोड़ा सा डिले मेरे को फेस करने को मिला है, ठीक है, तो वो बहुत स्लो लग रहा है मेरे को, ठीक है। देन यहाँ पे सिलेक्ट कॉपी वाला ऑप्शन यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है, जैसे कि आप देख ही पा रहे हो, ठीक है। बाकी सब ठीक है, ओके। देन बात करें कुछ और ऑप्शंस की, तो यहाँ पर ना नोटिफिकेशन पैनल आपको कुछ इस तरह देखने को मिलेगा, और यहाँ पे जो वाईफाई और इंटरनेट है दोनों के लिए अलग टॉगल आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। और यहाँ पे हॉटस्पॉट, ब्लूटूथ वगैरह सभी ठीक ठाक चल रही है विदाउट एनी इशू, ठीक है। सब कुछ तो ठीक ही है, वैसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Double tap to sleep work नहीं कर रहा है मेरे केस में। और यहाँ पे जैसे कि आप देख ही पा रहे हो वॉल्यूम पैनल कुछ इस तरह देखने को मिलेगा। पावर मेनू में आपको एडवांस का ऑप्शन देखने को मिलेगा, मतलब रिबूट लोडर या फिर रिकवरी में आप अपने फ़ोन को बूट कर सकते हो।
उसके बाद बात करते हैं फ्लैशिंग के बारे में। कस्टम रिकवरी में बूट करना है, वाइप सेक्शन में जाना है, एडवांस वाइप पे जाना है, Dalvik cache system vendor data सबको सिलेक्ट करके वाइप कर देना है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने कर दिया, देन बैक जाना है, इंस्टॉल पे जाना है, सबसे पहले Firmware फ्लैश कर देना है आपको, ठीक है। सभी की लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, वहां से आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पे मैं 429 का Firmware यूज़ कर रहा हूँ। देन यहाँ पे जैसे ही Firmware फ्लैश हो जाता है, देन नेक्स्ट फाइल आपको रोम को फ्लैश कर देना है। तो कहा गई रोम, ये रही रोम। देन इसको भी सिलेक्ट किया, देन सिंपली स्वाइप किया तो रोम फ्लैश होना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा तो मैं वीडियो को ना थोड़ा सा फॉरवर्ड करता हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो रहा है, ठीक है। रोम फ्लैश कंप्लीट हो चुकी है। देन बैक जाना है, फिर से वाइप वाले सेक्शन में जाना है, फॉर्मेट डेटा कर देना है अगर आप इनक्रिप्टेड यूज़र हो तो। लेकिन अगर आप मेरी तरह डिक्रिप्टेड यूज़र हो, ठीक है, तो हर बार अगर आप DFE फ्लैश करते होंगे, डिक्रिप्टेड यूज़र हो तो, तो आपको DFE फ्लैश करना है। देन आपको रीबूट सिस्टम पे क्लिक कर देना है, ठीक है। याद रखें इनक्रिप्टेड यूज़र हो तो हमेशा फॉर्मेट डेटा करते ही होगे आप जब भी रोम फ्लैश करते हो तब, और अगर आप डिक्रिप्टेड यूज़र हो तो हमेशा आप DFE फ्लैश करते होंगे। वैसे फॉर्मेट भी कर सकते हैं बट डिक्रिप्टेड हो तो DFE फ्लैश करोगे तो आपके इंटरनल स्टोरेज वाइप नहीं होता है। अब इनक्रिप्ट और डिक्रिप्ट फ़ोन को कैसे करते हैं, इससे रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिलेगा, जाकर देख सकते हो, ठीक है। ये फाइल भी फ्लैश हो चुकी, देन रीबूट सिस्टम पे क्लिक करोगे फ़ोन थोड़ी देर में स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है।